Earth education centre में आपका स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे sk jha sir की साइंस की BIOLOGY का Chapter 6 पढ़ेंगे। इसके पहले चैप्टर 1 से लेकर 5 तक क्रमबद्ध तरीके से हो चुका है। फिजिक्स, केमिस्ट्री और BIOLOGY तीनों को क्रमबद्ध तरीके से इस चैनल के माध्यम से चलाया जा रहा है और साथ ही Gs pointer भी इस पे चलाया जा रहा है, जिसमें प्राचीन इतिहास का पार्ट 1 और पार्ट 2 हो चुका है और पार्ट 3 में ये पूरे प्राचीन इतिहास समाप्त हो जाएगा। तो यदि इस चैनल पर आप लोग पहली बार विजिट किए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें। आज हम लोग पढ़ेंगे परिसंचरण तंत्र, Circulatory system के बारे में। अब परिसंचरण तंत्र थोड़ा सा और जूम कर लेते हैं ताकि आपका व्यू अच्छा मिल सके। अब है परसरी परिसंचरण तंत्र यानी Circulatory system. Circulatory system है क्या, आइए हम लोग जानते हैं। सभी पदार्थ में परिवहन के लिए शरीर में परिसंचरण तंत्र का विकास हुआ है, जिसके द्वारा आवश्यक तत्व उन जगहों तक पहुंचाया जाता है जहां तक उसको जरूरत होती है, और तथा हानिकारक पदार्थ को उस जगह तक पहुंचाया जाता है जहां से शरीर से बाहर निकल सके, उसे परिसंचरण तंत्र कहा जाता है। शरीर के अंदर जैविक क्रियाओं के लिए कई महत्वपूर्ण पदार्थों की जरूरत होती है, जैसे glucose, oxygen, amino acid, hormone, amino अम्ल जिसको कहते हैं, हार्मोन तथा विटामिन। जैविक क्रिया के दौरान हानिकारक पदार्थ का भी निर्माण होता है, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड, अमोनिया और यूरिया का। एनिमल्स में प्रवाहित द्रव के आधार पर Circulatory system दो प्रकार के होते हैं। एक होता है जल परिसंचरण तंत्र। अब जल परिसंचरण तंत्र है क्या? इस प्रकार के परिसंचरण तंत्र में जंतु के शरीर में रक्त की जगह वाटर प्रवाहित होता है, इसलिए इसे वाटर Circulatory system कहा जाता है। जैसे स्पोंग्स, हाइड्रा, कोलेंट्रेरा या सिंड्रिया। इसमें क्या होता है, रक्त के जगह पर पानी प्रवाहित होता है, इसलिए वाटर Circulatory system कहा जाता है। इसके एग्जाम्पल में याद रखिएगा आप लोग, स्पोंग्स, हाइड्रा, कोलिंट्रिया या केंडिरिया, ये सभी होते हैं। अब है रक्त परिसंचरण तंत्र यानी ब्लड Circulatory system. अब हार्ट की बात करें, सबसे पहले रक्त परिसंचरण तंत्र में रक्त प्रवाहित होता है, जैसे सभी जीव, इसका निर्माण रक्त तथा हृदय के द्वारा होता है।
आइए अब है हृदय, हार्ट के बारे में हम लोग सबसे पहले हार्ट के बारे में पढ़ते हैं। रक्त पदार्थों का परिवहन करता है, जबकि रक्त की गति देने का कार्य हृदय करता है। इसलिए हृदय को पंपिंग ऑर्गन भी कहा जाता है। हृदय के दाहिनी भाग को अशुद्ध रक्त तथा बाएं भाग को शुद्ध रक्त होता है। याद रखिएगा, हृदय के दो दाहिनी भाग और बाएं भाग अशुद्ध, हृदय के दाहिने भाग में अशुद्ध और रक्त तथा बाएं भाग में जो होता है शुद्ध रक्त होता है। हृदय के औसत वजन की बात करें तो इसमें 300 ग्राम होता है। इसका आकार त्रिभुजाकार या नाशपाती के आकार का होता है। हृदय की मांसल संरचना है जो दोनों फेफड़ों के बीच पसलियों अर्थात रिब्स के पीछे डायफ्राम से थोड़ा ऊपर होता है। हृदय की कोष्ठों की बात की जाए, हृदय की कोष्ठों में विभाजित होता है जिसमें रक्त जमा होता है तथा रक्त के पंपिंग का कार्य किया जाता है। अलग-अलग जंतुओं में हृदय की कोष्ठों की संख्या अलग-अलग होती है, जो इस प्रकार दिया गया है। यहाँ से सवाल अक्सर बनते हैं। अब तिलचट्टा अर्थात कॉकरोच की बात की जाए तो उसमें कोष्ठों की संख्या तेरह होती है और मछली में कोष्ठों की संख्या दो होती है। वही मेढक या उभयचर में इसकी संख्या तीन होती है। सरीसृप में यानी रिप्टाइल्स में तीन होती है। अपवाद में सिर्फ एक मगरमच्छ है जिसकी कोष्ठों की संख्या चार होती है। पक्षी या स्तनधारी में कोष्ठों की संख्या चार होती है, जबकि केचुआ में इसकी संख्या आठ होती है। अब हम लोग बात करेंगे, हृदय के बाहर एक आवरण पाया जाता है जिसे पेरिकार्डियम कहते हैं। हृदय के बाहर एक आवरण होता है जिसे पेरिकार्डियम कहते हैं। हृदय तथा पेरिकार्डियम के बीच द्रव भरा होता है जिसे पेरिकार्डियल फ्लूइड कहा जाता है। पेरिकार्डियल फ्लूइड के द्वारा हृदय का पोषण तथा सुरक्षा का कार्य किया जाता है। हृदय स्पेटम द्वारा कोष्ठों में विभाजित होता है। ऊपर वाले कोष्ठ को अलिंद अर्थात ओरिकल, ओरिकल का मतलब होता है अलिंद, तथा नीचे वाले कोष्ठ को वेंट्रिकल जिसे निलय कहा जाता है। ओर्टिकल का निर्माण पसली तथा कमजोर मांसपेशियों के द्वारा होता है क्योंकि इसमें रक्त आकर जमा होता है। अलिंद में जो क्या होता है, अलिंद में होता है ये इसका कमजोर मांसपेशियों के द्वारा होता है क्योंकि इसमें रक्त भरा होता है। और वर्टिकल की बात अर्थात निलय का निर्माण जो होता है मोटी तथा मजबूत मांसपेशियों में होता है क्योंकि निलय यानी वर्टिकल वाले भाग में अत्यधिक दबाव उत्पन्न किया जाता है। ओर्टिकल तथा वर्टिकल स्प्यूटम द्वारा राइट या लेफ्ट दो दो चैम्बर में विभाजित होता है। राइट ओर्टिकल और राइट वर्टिकल में रक्त का बहाव के लिए कपाट वाल्व पाए जाते हैं। इसी प्रकार के वाल्व को लेफ्ट वेंट्रिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच पाए जाते हैं। शरीर के अंदर रक्त का बहाव, फ्लो ऑफ ब्लड, रक्त का बहाव हृदय द्वारा उत्पन्न किए गए रक्तचाप के द्वारा होता है। शरीर में रक्त का शुद्धिकरण फेफड़ा में होता है। शुद्धिकरण के दौरान ऑक्सीजन तथा कार्बन डाइऑक्साइड का विनिमय किया जाता है। शरीर में जो रक्त का शुद्धिकरण होता है वो लंग्स में होता है और शुद्धिकरण के दौरान ऑक्सीजन तथा कार्बन डाइऑक्साइड का विनिमय होता है। अब है शुद्ध रक्त यानी प्योर ब्लड। वैसा रक्त जिसमें ऑक्सीजन की मात्रा ज़्यादा होती है उसे शुद्ध रक्त कहा जाता है। इसका रंग ब्राइट रेड होता है। शुद्ध रक्त अलंग वाहिनी यानी वेसल में बहता है जिसे धमनी कहा जाता है अर्थात एट्री कहा जाता है। और वही अगर अशुद्ध रक्त की बात की जाए तो वैसा रक्त जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा ज़्यादा हो उसे अशुद्ध रक्त कहा जाता है। इसका रंग गहरा लाल होता है जबकि शुद्ध रक्त का रंग चमकीला ब्राइट रेड होता है या नीला हरा होता है। अशुद्ध रक्त को प्रवाहित करने वाले वेसल को शिरा कहते हैं यानी वेन कहते हैं। अशुद्ध रक्त वेन और जबकि शुद्ध रक्त एट्री या धमनी, ये शिरा या वेन कहा जाता है। अब दोनों में अंतर देख लेते हैं। धमनी और शिरा में अंतर क्या क्या है। अशुद्ध धमनी और शिरा में इसमें शुद्ध रक्त बहता है जबकि इसमें अशुद्ध रक्त बहता है। वेन में अशुद्ध रक्त बहता है और धमनी में शुद्ध रक्त बहता है। इसमें बीपी का मान ज़्यादा होता है, इसमें बीपी का मान कम होता है, यानी शिरा में बीपी का मान जो होगा कम होगा। धमनी की बात करें, इसकी दीवारें अधिक रक्तचाप को झेलने के लिए मोटी तथा मजबूत होती है, जबकि शिरा की दीवारें पतली तथा कमजोर होती है। इसमें रक्त का बहाव इसमें रक्त का बहाव की दिशा हृदय के शरीर की तरफ होती है, जबकि शिरा में रक्त के बहाव की दिशा शरीर के हृदय की तरफ होती है। इसमें वाल्व नहीं पाए जाते हैं। धमनी में कोई वाल्व नहीं पाया जाता है, जबकि इसमें कपाट अर्थात वाल्व पाया जाता है। शिरा में वाल्व पाए जाते हैं। ये अशुद्ध रक्त और ये शुद्ध रक्त की। शुद्धिकरण के उपरांत शुद्धिकरण के उपरांत रक्त सबसे पहले लेफ्ट ओटिकल में पहुंचता है, जहां से हृदय का संकुचन द्वारा लेफ्ट वेंट्रिकल में चला जाता है। अर्थात रक्त पूरे शरीर में प्रवाहित होने के बाद अशुद्ध हो जाता है, जो वापस हृदय में राइट ओर्टिकल में पहुंचता है। हृदय के संकुचन हृदय के संकुचन यानी कॉन्ट्रैक्शन के कारण राइट ओर्टिकल जो होता है से राइट वेंट्रिकल तथा राइट वेंट्रिकल से फेफड़े में रक्त प्रवाहित हो जाता है। इस प्रकार 24 घंटे में 24 घंटे रक्त शरीर में प्रवाहित होते रहता है। पल्मोनरी पल्मोनरी धमनी में अशुद्ध रक्त का प्रवाह होता है, पल्मोनरी शिरा में शुद्ध रक्त का प्रवाह होता है। ये दोनों ये दोनों क्या है, एक्सेप्शन है। धमनी में अक्सर शुद्ध रक्त का प्रवाहित होता है, लेकिन अपवाद में पल्मोनरी धमनी जो है अशुद्ध रक्त का प्रवाह करता है। वहीं शिरा में शुद्ध रक्त का प्रवाह होता है, लेकिन अपवाद में पल्मोनरी शिरा में शुद्ध रक्त का प्रवाह होता है। ये टॉपिक, ये पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। अब हम लोग बात करते हैं हृदय की धड़कन, हार्ट बीट की बात करते हैं। रक्त को प्रवाहित होने के लिए दाब की आवश्यकता होती है, जिसका निर्माण हृदय करता है। दाब को उत्पन्न करने के लिए हृदय संकुचन अर्थात कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सिंग तथा अंकुचन की क्रिया करता है, जिसे सामूहिक रूप से हार्ट बीट या हृदय की धड़कन धड़कन कहा जाता है। सर्वप्रथम 1970 में कीच एंड फ्लेक ने यह बताया कि हृदय के धड़कन का केंद्र हृदय के राइट ओर्टिकल के मांसपेशियों में स्थित होता है, जिसे एसए नोड यानी सीनो ओर्टिकल नोड ने पेसमेकर कहा जाता है। एस ए नोड यानी नर्व फाइबर का बना होता है, जिसके द्वारा तंत्रिका आवेग उत्पन्न किया जाता है। परिणाम स्वरूप हृदय यानी कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सिंग की क्रिया कहा करता है। एसए नोड ने नर्व इम्पल्सिव एवी नोड यानी ओरिकुलो वेंट्रिकल नोड तक पहुंचता है, जहां से आवेग को पूरे हृदय तक पहुंचा दिया जाता है। अब हार्ट बीट की बात की जाए, हृदय की धड़कन, हृदय की धड़कन की बात की जाए कि उत्पत्ति के आधार पर हृदय दो प्रकार के होते हैं। न्यूरोलॉजी न्यूरोलॉजी हार्ट, वैसा हृदय जिसमें हार्ट बीट की उत्पत्ति का केंद्र मस्तिष्क होता है उसे न्यूरोजेनिक हार्ट कहा जाता है। इस प्रकार के हृदय में प्राणी के सिर को काट देने पर तुरंत धड़कन बंद हो जाती है, जैसे कशेरुकी।
को छोड़कर अन्य सभी प्राणी के हृदय, यह हृदय प्रायः तिलचट्टा, केचुआ, जोंक, मछली इत्यादि में पाए जाते हैं। अब है मायोगेनिक हार्ट, वैसा हृदय जिसमें धड़कन का केंद्र हृदय की मांसपेशियों में स्थित होता है उसे मायोगेनिक हार्ट कहा जाता है। इस प्रकार का हृदय मनुष्य, पक्षी, पशु इत्यादि के होते हैं मायोगेनिक हार्ट। इस प्रकार के हृदय में प्राणों की सिर को काट देने पर हृदय कुछ देर तक धड़कता रहता है, जैसे कशेरुकी के हृदय। हार्ट बीट को सुनने वाले यंत्र को स्टेथोस्कोप या पेनोकार्डियम कहा जाता है। हार्ट बीट को जो सुनने वाला यंत्र होता है उसे स्टेथोस्कोप, जो डॉक्टर इस तरह का आला जो लगाते हैं उसको स्टेथोस्कोप या पेनोकार्डियम कहा जाता है। अब है हृदय हार्ट बीट पूरा करने में 0.8 सेकेंड का समय लगता है। याद रखिएगा, हृदय को एक हार्ट बीट पूरा करने में 0.8 सेकेंड का समय लगता है, जिसे ओर्टिकल को संकुचित होने में 0.15 सेकेंड से 15 सेकेंड से वर्टिकल को संकुचित होने में 0.30 सेकेंड तथा पूरे हृदय को अंकुचित होने में 0.40 सेकेंड लगता है। रेट ऑफ हार्ट बीट, यहाँ से बीपीएससी के पीटी में सवाल पूछे गए थे। रेट ऑफ हार्ट बीट किसी भी प्राणी में आठ मिनट में जितनी बार हार्ट बीट, एक मिनट में जितनी बार हार्ट बीट समान संपन्न होती है उसे रेट ऑफ हार्ट बीट कहा जाता है। मनुष्य के हृदय में धड़कन एक मिनट में बहत्तर बार धड़कती है। बड़े प्राणियों में हार्ट बीट की अवधि कम होती है, जैसे नवजात शिशुओं में हार्ट बीट 110 बाय मिनट होती है। हार्ट बीट की दर शरीर को डर, क्रोध, उत्तेजना तथा तापमान के कारण बढ़ती है। शरीर का टेम्परेचर तापमान एक डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ने पर हार्ट बीट की संख्या में 10 मिनट में 10 बार की वृद्धि हो जाती है। रक्तदाब यानी ब्लड प्रेशर, अब हम लोग पढ़ेंगे ब्लड प्रेशर। ये रक्त द्वारा रक्तवाहिनियों की सतह पर उत्पन्न किया गया दाब होता है। इसकी उत्पत्ति हृदय की धड़कन द्वारा होती है। जब हृदय संकुचित होता है तो उसे उत्पन्न दाब को सिस्टोलो सिस्टोलिक प्रेशर कहा जाता है। इसका मान एक स्वस्थ मनुष्य में 120 एम एम एच जी होता है। जब हृदय रिलैक्स होता है यानी आराम की अवस्था में होता है, उस स्थिति में उत्पन्न दाब को उत्पन्न दाब को डायस्टोलिक प्रेशर कहा जाता है, जिसका मान एक स्वस्थ मनुष्य में 80 एम एम यानी एच जी होता है। एक स्वस्थ मनुष्य में बीपी का मान 120 बाय 80 एम एम यानी एच जी होता है। ब्लड प्रेशर मापने वाले यंत्र को स्फिग्नोमीटर कहा जाता है। हार्ट बीट तथा बीपी एक दूसरे के समान रूप से प्रभावित होते हैं, अर्थात हार्ट बीट बढ़ाने पर बीपी का मान भी बढ़ जाता है। हृदय की शरीर के सभी भागों को शुद्ध रक्त पहुंचाने वाली सबसे बड़ी धमनी को महाधमनी कहा जाता है। महाधमनी से हृदय की मांसपेशियां में शुद्ध रक्त पहुंचाने वाली धमनी को कोरोनरी आर्टरी कहा जाता है। खान पान अनियमित तरीके से less active mode of life के कारण कोरोनरी आर्टरी में कोलेस्ट्रॉल का जमाव होता है, जिससे धमनी के व्यायाम कम होने लगता है। परिणाम स्वरूप बीपी का मान बहुत बढ़ जाता है, उच्च हो जाता है। उच्च बीपी के कारण चेस्ट में हमेशा दर्द बना रहता है, जो अंततः धमनी के फटने का कारण बन जाता है, जिससे हार्ट अटैक हार्ट अटैक की घटना हो जाती है। अब है एंजियोग्राफी। यह एक परीक्षण तकनीक है जिसमें बंद धमनियों को पता लगाया जाता है। बंद धमनियों को पता लग जाने पर सर्जरी के द्वारा धमनियों में वलय अर्थात रिंग स्थापित किया जाता है, जिससे धमनी का व्यास जो होता है वो बढ़ जाता है। तो यदि आपको यह वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लग रहा हो, नियमित रूप से पढ़ने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। इस प्रकार के रिंग्स का निर्माण टाइटेनियम नामक धातु से किया जाता है, जिसे भविष्य की धातु भी कहा जाता है। टाइटेनियम को जो है भविष्य का धातु भी कहा जाता है। अब है महत्वपूर्ण तथ्य कुछ, यहाँ से भी सवाल अक्सर पूछे जाते हैं। अब है सोडियम 24, इसका प्रयोग शरीर के अंदर रक्त के थक्का का पता लगाने के लिए किया जाता है। अब है कोबाल्ट 60, इसका प्रयोग रक्त कैंसर के उपचार में किया जाता है। मानव शरीर में रक्त की अपर्याप्त आपूर्ति को ल्यूकेमिया कहते हैं। जिगर को ऑक्सीजन रुधिर यकृत तक ले जाने वाली धमनी को हेपेटिक धमनी कहते हैं। यदि रक्त में कणिकाओं को निकाल दें तो शेष तरल भाग को सीरम कहा जाता है।
हेपेरिन को एंटीथ्रोम्बिन कहते हैं, जो एक पॉलीसेकेराइड है। इसकी वजह से रुधिर का थक्का नहीं जमता है। कोलेस्ट्रॉल का मात्रा 120 से 200 mg के बीच होता है। खाली पेट में ब्लड में ग्लूकोज लेवल 70 से 110 mg ml होता है। हार्ट ट्रांसप्लांट, कभी-कभी हृदय को ज़्यादा क्षतिग्रस्त हो जाने पर उसे बदलने की आवश्यकता पड़ती है, अर्थात किसी एक व्यक्ति की हृदय को दूसरे व्यक्ति के शरीर में स्थापित किया जाता है, जिसे हृदय प्रत्यारोपण कहते हैं। विश्व का पहला प्रत्यारोपण उन्नीस सौ सड़सठ में दक्षिण अफ्रीका के सर्जन क्रिश्चियन बेनार्ड ने किया था। ये सवाल बहुत बार पूछे जा चुके हैं एग्जामों में। भारत में पहला हृदय प्रत्यारोपण उन्नीस सौ चौरानवे में एम्स के डॉक्टर पी वेणुगोपाल ने किया था। ओपन हार्ट सर्जरी, अब ओपन हार्ट सर्जरी की बात करें, जब शल्य चिकित्सा सर्जरी चेस्ट को खोल की जाती है तो उसे ओपन हार्ट सर्जरी कहा जाता है। विश्व की पहली ओपन हार्ट सर्जरी अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में शिकागो में डॉक्टर डेनियल हेल विलियम्स के द्वारा की गई थी। भारत में पहली ओपन हार्ट सर्जरी 1961 में डॉक्टर के एन डस्टर ने किया था। बाईपास सर्जरी, जब हृदय संबंधित सर्जरी में चेस्ट को खोले बिना महाधमनी के सहारे किया जाता है तो उसे बाईपास सर्जरी कहा जाता है। विश्व का प्रथम बाईपास सर्जरी अमेरिका के डॉक्टरों की टीम ने की, जिसका नेतृत्व doctor H Goetz and Michael Roman ने किया था। अब है आर्टिफिशियल हार्ट। इस प्रकार के हृदय का निर्माण सर्वप्रथम अमेरिका के रॉबर्ट जैरविक ने उन्नीस सौ बेरासी में किया, जिसका नाम जर्विक सेवन रखा। जर्विक सेवन का प्रत्यारोपण वर्तमान में सफलतापूर्वक किया जा रहा है। आज इस तरह से इसको हम पार्ट वन और पार्ट टू में इसके थ्योरी सेक्शन को बांट दिए हैं, Circulatory system को, परिसंचरण तंत्र को। यदि आपको यह वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके इसमें लाइक और कमेंट जरूर करें और जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि इनका लाभ वो भी उठा सके। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए बस इतना ही। जय हिंद। इसका नेक्स्ट Gs pointer का सीरीज भी इस पर चलाया जा रहा है, जो कि आप लोग इसको प्लेलिस्ट में जाकर आप देख सकते हैं। जय हिंद।